Chris Jericho ने भी अपनी और केविन ओवेंस की राइवलरी को टीज कर दिया है और द बॉलीवुड बॉयज या द सिंह ब्रदर्स भी recently new tag team champions बन गए हैं। रूसेव ने भी जॉन सीना की बहुत तारीफ करी है और seth rollins ने भी बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी रिवील करी है अपने और सीएम पंक से रिलेटेड जब वो सिर्फ चौदह साल के थे। और लास्ट में बात करेंगे कि जब ब्लेयर से पूछा गया क्या वो रोंडा राउजी को फेस करने के लिए इंटरेस्टेड है तो उन्होंने क्या कहा उसके बारे में भी बात करेंगे। रिसेंटली क्रिस जेरिको जो करंटली एईडब्ल्यू में है, उन्होंने केविन ओवेंस के साथ अपनी राइवलरी टीज करी है। जब केविन ओवेंस ने न्यू प्रोफाइल पिक डाली है जिसमें क्रिस जेरिको और केविन ओवेंस एक ही फोटो में है और केविन ओवेंस के हाथ में यूनिवर्सल चैंपियनशिप भी है रेड वाली, इसमें क्रिस जेरिको का रिप्लाई आता है कि वो अभी तक ओवेंस को भूले नहीं है और उन्होंने ये कहा है कि ओवेंस को ये भी नहीं पता कि वो फिर से क्रिस जेरिको को कब तक देखे। आप सबको क्या लगता है इनकी राइवलरी फिर से देखने को मिल सकती है? चांसेस तो बहुत कम है क्योंकि क्रिस जेरिको करंटली एईडब्ल्यू के टॉप स्टार है और केविन ओवेंस ने अभी अपना कॉन्ट्रैक्ट फिर से साइन कराया डब्ल्यू के साथ। और द सिंह ब्रदर्स जो पहले डब्ल्यू में जिंदर महल के साथ काम करते थे वो एक इंडी इवेंट में लैडर मैच में लड़े थे टैग टीम चैंपियनशिप के लिए, जिसमें वो टैग टीम चैंपियनशिप जीत चुके हैं और वो न्यू टैग टीम चैंपियंस बन चुके हैं प्रमोशन के। और मैट कैरेडोना जिनको अब डब्ल्यू डब्ल्यू में जैक राइडर के नाम से जानते थे, उन्होंने भी द बॉयज करके कॉन्ग्रेचुलेट भी करा उन्हें। ये मैच जो हुआ था ये एक लैडर मैच था जो जिसमें जो टैग टीम चैंपियनशिप वो ऊपर हंग हुई हुई थी और ये मैच बहुत बढ़िया भी था, खून भी आया था सबका, तो मैच बहुत ब्रूटल भी था, लेकिन लास्ट में बॉलीवुड बॉयज या सिंह ब्रदर्स भी कह सकते हो जीते थे। seth rollins ने भी रिसेंटली एक इंटरेस्टिंग स्टोरी रिवील करी। उन्होंने कहा कि जब वो चौदह साल के थे तब वो सिर्फ दोस्तों के बीच में Attitude Era, N W A, Stone Cold Steve Austin और डब्ल्यू सी डब्ल्यू के बारे में बात करते थे और तभी उन्हें प्रोफेशनल रेसलिंग से प्यार हो गया था। उन्हें कहा है कि वो हमेशा से ट्रेनिंग लेना चाहते थे क्योंकि वो कंपनी में जाना चाहते थे डब्ल्यू डब्ल्यू एफ और वो बिना ट्रेनिंग के ऐसी कंपनी में नहीं जा सकते थे। तो उन्होंने कहा है वो उस ट्रेनिंग के लिए फिलाडेल्फिया जा रहे थे अपनी गाड़ी से और वहां पे जाके वो सीएम पंक से ट्रेनिंग लेने वाले थे, लेकिन वो नहीं ले पाए क्योंकि उन्होंने कहा कि उनके पास मनी भी नहीं थी और उन्हें ये कहा ना वो कभी कॉलेज गए थे और वो अपनी लॉन्ड्री भी खुद नहीं कर पाते थे, इसलिए उन्होंने कहा कि वो अकेले वहां रह भी नहीं सकते थे और इसलिए उन्होंने सीएम पंक से ट्रेनिंग नहीं ली। जो लाल कलर का बटन है ना उसे भी जरूर दबा के जाना ताकि आप सब्सक्राइब हो जाओ मेरे चैनल। रूसेव ने भी जॉन सीना की तारीफ करते हुए कहा है कि जब वो डब्ल्यू डब्ल्यू में थे जॉन सीना बेस्ट थे और जॉन सीना बहुत ही मस्त टीचर है। उन्होंने जॉन सीना से बहुत सारी चीजें सीखी है। उन्होंने कहा है कि जॉन सीना हमेशा उनसे मैच से ये भी पूछते थे कि उनके चार सबसे अच्छे मूव्स क्या है, ताकि वो जो चार मूव्स है रूसेव के वो अच्छे से हाईलाइट कर सके मैच में, और उन्हें ऐसे करके जॉन सीना की और भी तारीफ करी है। तो आपको क्या लगता है कि फ्यूचर में मीरो और जॉन सीना के एक और राइवलरी के कितने चांसेस है? चांसेस तो मेरे हिसाब से बहुत ही कम है इस मैच के। रिसेंटली डब्ल्यू डब्ल्यू की ई एस टी Bianca Belair से पूछा गया था कि क्या वो इंटरेस्टेड है फ्यूचर में रोंडा राउजी जो इस साल की रॉयल रंबल विनर है उनसे कम्पीट करने के लिए। उन्होंने कहा है कि जितने भी वुमेन है रोस्टर में डब्ल्यू डब्ल्यू के वो सब उनके रेडार में है और वो फ्यूचर में सबसे फेस करना चाहती है। उन्होंने कहा है कि जो ग्रेट कॉम्पिटिटर होता है तो उनमें भी अंदर बेस्ट थिंग लाता है, इसलिए वो कभी भी कॉम्पिटिशन से भागती नहीं है और वो चाहती भी है फ्यूचर में कि रोंडा राउजी और बियंका बेलेर एक ही रिंग शेयर करे फ्यूचर में। आप सबको क्या लगता है कि फ्यूचर में Ronda Rousey versus Bianca Belair के होने के कितने चांसेस? चांसेस तो बहुत हाई हैं। देखते हैं कि इनका मैच कब तक होता है।
और इस बार बोनस न्यूज़ बहुत ही इंटरेस्टिंग है क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू चाहती है कि Stone Cold Steve Austin finally अपना इन रिंग रिटर्न करे डब्ल्यू डब्ल्यू के WrestleMania 38 premium live event में, जो स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन के ही होम टाउन डैलस टेक्सास में होने वाला है। स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन ने लास्ट 19 साल से एक भी मैच नहीं लड़ा है। उन्होंने लास्ट मैच लड़ा था रेसलमेनिया 19 में। तो देखते हैं क्या ये डब्ल्यू डब्ल्यू वापस स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन का रिटर्न कर सकती है, क्योंकि स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन को पहले भी बहुत सारे चैलेंजेस मिले हुए हैं, लेकिन वो कभी भी अपने रिटायरमेंट के बाद लड़े नहीं। उन्हें अपने फिनिशर ज़रूर दिए हैं स्टनर। तो लास्ट में ये भी देखते हैं कि finally Stone Cold Steve Austin WrestleMania 38 में अपना इन रिंग रिटर्न करते हैं कि नहीं।